नमस्कार, मैं हूं आपके साथ संजय यादव। राज्यसभा की रणभेरी, आखिर किस इस जंग में किसकी जीत किसकी हार, कुछ देर में यह परिणाम सामने आने के बाद बिल्कुल साफ हो जाएगा। लेकिन इस वक्त बड़ी खबर आ रही है, उससे आपको रूबरू करवाते हैं। बड़ी खबर मिल रही है, राज्यसभा चुनाव की वोटिंग प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और थोड़ी देर में चुनाव में जीत आखिर किसकी हुई है यह साफ हो जाएगा, यानी परिणाम आ जाएगा। इस वक्त यह बड़ी खबर है। क्रॉस वोटिंग के बाद मुकाबला बेहद दिलचस्प हो गया है। सबकी निगाहें राजा भैया पर टिकी हुई हैं कि आखिर राजा भैया ने किसके पक्ष में वोट किया है। निर्दलीय काफी अहम हो चुके हैं। ऐसे मौके पर बीजेपी ने 9 प्रत्याशी मैदान में उतारे थे और 9 के जीत का दावा भारतीय जनता पार्टी के मंत्री और तमाम विधायक और नेता करते दिख रहे हैं। लेकिन 5 बजे वोटों की गिनती शुरू होगी। 400 वोट पड़े हैं। देखना यह है कि आखिर कौन कौन पहुंचता है राज्यसभा। चूंकि जंग बीजेपी बीएसपी के बीच में है 9वीं सीट के लिए, और आखिर 9वीं सीट पर कौन अपना दम दिखाता है, कौन बाजी मारता है, ये लगातार हम चर्चा में जिक्र करते रहेंगे। जैसे जैसे परिणाम आता जाएगा, एक एक पल की अपडेट आपको हिंदी खबर दिखाएगा। और इस वक्त मतगणना शुरू होने वाली है कुछ देर में, और लगभग आधे घंटे के भीतर बिल्कुल स्थिति साफ हो जाएगी कि आखिर कौन जीता कौन हारा। तो इंतजार किया जा रहा है कि आखिर जब वोटों की गिनती शुरू हो जाएगी तो उसके बाद क्या परिणाम आएगा। लेकिन सत्ता पक्ष के लोगों ने दावा किया है कि हम जीत रहे हैं। विपक्ष ने क्या कुछ कहा है, जरा ये भी सुन लेते हैं, उनकी दावेदारी में कितना दम है।
किया है और हमारा पहले से भी समर्थन था और हम लड़ेंगे भी और जीतेंगे भी, हमें पूरा भरोसा है।
प्रबल संभावनाएं नहीं है, पूरा विश्वास है कि कांग्रेस समर्थित और समाजवादी समर्थित बसपा के प्रत्याशी श्री अंबेडकर जी जीतेंगे, राज्यसभा के लिए निर्वाचित होंगे, ये हमें विश्वास है। कांग्रेस पार्टी के 7 विधायक हैं, 7 विधायक एक साथ गए हैं और वोट डाल करके हम लोग निकले हैं और बाकी वोट डाल रहे हैं। हमें पूरा भरोसा है कि हमारे समर्थित प्रत्याशी अंबेडकर जी जीतेंगे।
समाजवादी पार्टी के दोनों कैंडिडेट जीतने जा रहे हैं और बीजेपी का कैंडिडेट हारेगा, क्योंकि आज संविधान खतरे में है। ये संविधान को भी ना मानने वाले लोग हैं। दो लोगों को मताधिकार से वंचित किया जा रहा है।
हमारी संख्या पूरी है। माननीय अखिलेश यादव जी से मिल करके लोगों ने पूरा विश्वास दिला दिया। अब विश्वास ही नहीं दिलाया, बड़े मजबूती के साथ सबसे पहला वोट भी समाजवादी पार्टी के लोगों ने ही लाइन लगा के दिया। अभी जितनी लाइन चल रही है सब समाजवादी पार्टी के लोग, और पूरा का पूरा हम लोग एकजुट हैं। हमारा सहयोग बहुजन समाज वो भी एकजुट है।
तो विपक्ष के दावों को आपने सुना, लेकिन मंत्री जो बीजेपी के मंत्री हैं एसपी सिंह बघेल ने, उन्होंने भी जीत का दावा किया है। क्या कुछ कहा, जरा एक बार ये सुन लेते हैं।
इस समय हमारे साथ हैं उत्तर प्रदेश सरकार के वरिष्ठ कैबिनेट मंत्री एसपी सिंह बघेल जी। सर, जिस तरह से मतदान चल रहा है, क्या लग रहा है अभी तक की क्या स्थिति है, आप लोग कितनी सीटें जीत रहे हैं?
निश्चित तौर से 9 के 9 भारतीय जनता पार्टी के अधिकृत प्रत्याशी इस राज्यसभा के द्विवर्षीय चुनाव में जीत हासिल करेंगे।
सर, जिस तरह से देखा गया है कि विपक्षी पार्टियों ने भी, कुछ विधायक हैं, उन्होंने भरोसा जताया है आपकी सरकार पर, जिस तरह से कार्यशैली हुई है, उनके बयान भी सामने आए हैं, क्या लगता है आपको?
भारतीय जनता पार्टी के कार्य पद्धति को देखते हुए माननीय दुनिया के सबसे प्रसिद्ध राजनेता और मोदी जी और यशस्वी तपस्वी मुख्यमंत्री योगी जी के नेतृत्व को, कार्य संचालन को, गुड गवर्नेंस को देखते हुए बहुत लोग सैद्धांतिक रूप से भारतीय जनता पार्टी को पसंद कर रहे हैं और वो उसमें मदद करेंगे।
सर, विपक्ष जिस तरह से जोड़ गठजोड़ की राजनीति कर रही थी, जैसे ऐसे लगातार ताज में 2 दिन डिनर चला है, बैठकें चली हैं, क्या लगता है कि फेल साबित हुए?
बहुत साल पहले कौटिल्य ने, चाणक्य जो कूटनीति और राजनीति के विद्वान थे, कहा था कि दुश्मन का दुश्मन हमारे दोस्त, इस सिद्धांत पर भी राजनीति भविष्य में हुआ करेगी। तो वही हो रहा है। जब बाढ़ आती है तो उस समय बाढ़ से बचने के लिए फौरी तौर पर एक पेड़ पर आदमी और सांप, नेवला और अपना चूहा, बिल्ली और चूहा, सब लोग होते हैं। फिर बाढ़ उतर जाती है तो अपने अपने एक फिर दुश्मनी निभाते हैं। तो वो एक है कि योगी जी और मोदी जी की व्यक्तित्व और उनके विकास और उनकी लोकप्रियता को देखते हुए, अपने भविष्य को खतरे में देखते हुए इस प्रकार सा बेमेल, सिद्धांतहीन, अनैतिक ऐसे गठबंधन के प्रयास लोग करते हैं और होते भी आए हैं।
तो ये थे मंत्री एसपी सिंह बघेल, जिनका साफ कहना है कि मोदी और योगी जी के व्यक्तित्व से प्रभावित होकर विपक्षी पार्टियां भी भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ रही हैं और उनकी 9 की 9 सीट राज्यसभा के लिए वो इस बार जीत रहे हैं। कैमरामैन उबैदुल्लाह के साथ मैं राहुल श्रीवास्तव, हिंदी खबर, लखनऊ।
तो जो आज बघेल साहब ने कहा है, यही कुछ दिन पहले खुद सीएम ने भी कहा था, सेम यही बयान दिया था। लेकिन इस वक्त हमारे साथ हमारा पैनल भी जुड़ चुका है। अमित पुरी जी बीजेपी से लखनऊ से इस वक्त हमारे साथ हैं। पुरी जी आपका स्वागत है। साथ ही साथ सुरेंद्र राजपूत कांग्रेस से इस वक्त हमारे साथ है। सुरेंद्र जी आपका स्वागत है। दिनेश शर्मा वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ है। दिनेश जी आपका भी स्वागत है। साथ ही साथ हमारे स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं ak mishra जी, राजनीतिक सलाहकार। ak mishra जी आपका भी स्वागत। सबसे पहले आपसे रिएक्शन, आज कुछ देर में वोटिंग खत्म हो चुकी है, लेकिन काउंटिंग शुरू होने वाली है।
जी नहीं, जी
दावे सबके आपको मैंने सुनाया और अमूमन दर्शकों ने सुना, लेकिन अब क्या उम्मीद है?
नहीं, देखिए, मैं शुरू से ही आपके चैनल पे बोलता रहा हूं कि आशावादिता क्या होती है ये पॉलिटिशियंस या राजनीतिज्ञों से सीखना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
अंतिम दम तक, इवन हारने के बाद भी ये हार में बड़ी कुशलता से अपनी जीत को ढूंढ लेते हैं, क्योंकि ये एक किसी न किसी पार्टी से जुड़े हैं, इनकी कुछ मजबूरियां हैं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन देखा यहाँ पे जाए तो सबसे पहली चीज जो एनालिसिस करने वाली है, मैं बोलता हूँ डाटा सबके पास है, आप डायनामिक्स को देखिए, आप राजनीति की जो गतिकी होता है आप उसको देखिए।
हम्म हम्म हम्म
देखिए, क्रॉस वोटिंग और निर्दलीय उम्मीदवार जो हैं, इनका डिसीजन जो होगा, ये जिस तरफ झुकेंगे ये पूरे के पूरे गेम के रिजल्ट को चेंज करेगा।
हम्म बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही। यही बात हम सब भी फोकस कर रहे हैं कि निर्दलीय और राजा भैया आखिर ये किधर जाएंगे और वही पलड़ा भारी होगा या कम होगा। दिनेश शर्मा जी, एक पत्रकार की हैसियत से इस वक्त आपका आंकड़ा क्या कहता है? जो दिन भर नाटकीय क्रम चला है उसके बाद अब क्लाइमेक्स की बारी है और इस क्लाइमेक्स में आखिर क्या कुछ आपके हिसाब से?
अब तो परिणाम की ही प्रतीक्षा करनी पड़ेगी, क्योंकि दिन भर जो भी कुछ हुआ है विधानसभा में
हाँ हाँ जी हाँ बिल्कुल।
वो सबने देखा और आपने भी दिखाया है। तो अब हम जो है जब तक कि परिणाम नहीं आ जाते हैं तो उस पर किसी प्रकार की प्रतिक्रिया का कोई मुझे नहीं लगता कि कोई औचित्य है।
इको हो रही है, इनकी आवाज आ रही है, वहां बताओ।
चलिए सही आप कह रहे हैं, इंतजार हम सब भी कर रहे हैं।
हाँ, ये जरूर है कि दिन भर क्रॉस वोटिंग की गहमा गहमी रही।
केसी जैन साहब हमारे साथ इस वक्त आ गए स्टूडियो में, समाजवादी पार्टी से ये अपना पक्ष रखेंगे और अब शुरुआत करते हैं। अमित पुरी जी, आपके मंत्री, आपके विधायक, आपके दिग्गज सभी ने दावा किया कि भाई सपा और बीएसपी के विधायक फूटे हैं, निर्दलीय भी हमारे साथ हैं, हमने तो 9वां उम्मीदवार जो उतारा था वो भी जीत चुका है। वाकई में आपको अभी भी विश्वास है, दम वो अभी भी बंधा हुआ है कि चुनाव परिणाम जो आएंगे, जो आपके दावे थे वही होंगे?
देखिए, आपकी रिपोर्ट को मैं सुन रहा था और एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट को भी सुन रहा था।
हाँ।
मैं उसी लाइन पे जाऊं इसका कोई अर्थ नहीं है।
हम्म
परिणाम अपने आप में हर चीज को स्पष्ट रूप से रेखांकित कर देता।
हम्म
नंबर एक।
हम्म हम्म
नंबर दो, ये उत्तर प्रदेश में राज्यसभा का चुनाव हो क्यों रहा है?
हम्म
ये चुनाव और मतदान की प्रक्रिया तक बात आई क्यों?
हम्म
जिनका ना चुनाव में अलायंस था ना पोस्ट पोल अलायंस था,
हम्म
वो अचानक एक चुनाव के लिए अलायंस में आ गए।
हम्म
और एक उम्मीदवार एक्स्ट्रा खड़ा कर दिया, क्योंकि कई सारी रिपोर्टों में है कि बीजेपी ने एक्स्ट्रा उम्मीदवार खड़ा किया, बीजेपी ने नहीं खड़ा किया।
हम्म हम्म हम्म
हम तो भाजपा नीत गठबंधन उत्तर प्रदेश में 2017 में चुनाव में गया था और जो हमारे प्री पोल अलायंस थे, उन प्री पोल अलायंस के 28 विधायक ऐसे थे कि सारे एलोकेशन के बाद भी, 8 सीटों के एलोकेशन के बाद भी वो स्पेयर्ड थे, उनका अपना एलोकेशन होना बाकी था।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
और 11 तारीख को भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व ने यह फैसला लिया कि जो ना प्री पोल अलायंस में थे ना पोस्ट पोल अलायंस में थे, वो चुनाव की मैरिज ऑफ कन्वीनियंस के लिए जब अलायंस में आए,
हम्म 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 जी।
तब यह लगा कि उत्तर प्रदेश में जो प्री पोल अलायंस के नैतिक रूप से निर्वाचित विधायक हैं और उनकी नैतिक सत्ता भी है, ऐसे 28 विधायकों को अपने मत का इजहार करने के लिए एक अवसर होना चाहिए और वो अवसर श्री अनिल अग्रवाल जी के रूप में, नौवें प्रत्याशी के रूप में भारतीय जनता पार्टी ने दिया।
हम्म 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 जी, भारतीय जनता पार्टी ने दिया।
और मैं मानता हूं कि उत्तर प्रदेश की विधान
केसी जैन साहब, हाँ, केसी जैन साहब, रिटर्न गिफ्ट की बारी थी।
जी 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 नमस्कार।
नमस्कार, आपका स्वागत मैंने किया। रिटर्न गिफ्ट की बारी थी, क्योंकि लोकसभा के उपचुनाव में समर्थन मिला, आपकी बंपर जीत हुई दोनों सीटों पर, लेकिन रिटर्न गिफ्ट में वाकई में आपको लगता है कि जो उम्मीद आपने की थी, जो मायावती जी ने की थी आपकी पार्टी से, वो पूरी हो जाएगी?
जी जी देखिए, बिल्कुल पूरी होनी चाहिए।
हाँ
और अभी मैं सुन रहा था बड़े भाई अमित पुरी जी को, बहुत ही विद्वान व्यक्ति है और बहुत अच्छे प्रवक्ता है।
हाँ हाँ हम्म
इन्होंने ऐसी परिभाषा की है कि चुनाव की नौबत क्यों आई और एक्स्ट्रा किसने खड़ा किया है, मतलब कि सुन करके अचरज होता है।
हाँ हाँ हाँ
इतनी अच्छी परिभाषा अमित पुरी जी ने सामने रख दी।
हाँ
हमें लगता है अभी तक भारतीय जनता पार्टी के किसी प्रवक्ता ने ऐसी परिभाषा रखी होगी कि एक्स्ट्रा उम्मीदवार जो है वो किसका है, अतिरिक्त उम्मीदवार किसका है।
हाँ हाँ हाँ,
और रही बात जीत हार की, तो अभी मतगणना हो जाएगी, चीजें सामने आ जाएगी। हाँ, क्रॉस वोटिंग की चीजें भी सामने आई हैं, उससे इनकार नहीं किया जा सकता है।
इस बात को मानते हैं आप? हम्म हम्म
लेकिन कितने वोट क्रॉस वोट हुए हैं। और अब देखिए, एक बीएसपी के एक उनके बीएसपी के ही एक विधायक सीधे जाकर के मिले और उन्होंने वोटिंग करने के बाद भी उन्होंने कहा कि मैंने बीजेपी को वोट किया है।
हम्म हाँ
तो ऐसे में चीजें सामने है कि क्रॉस वोटिंग हुई। भारतीय और समाजवादी पार्टी के नरेश अग्रवाल जी पहले ही पार्टी छोड़ के जा चुके हैं भारतीय जनता पार्टी में।
हाँ
वहां पे नितिन अग्रवाल जी ने भी भारतीय जनता पार्टी को वोट किया है।
हम्म
तो उस वोट को तो खैर समाजवादी पार्टी पहले से काउंट नहीं कर रही थी कहीं पर भी कि वो वोट जो है हमारा है, लेकिन समाजवादी पार्टी का कैंडिडेट तो जीता हुआ है।
हम्म हाँ
रही बात जो आपका सवाल है रिटर्न गिफ्ट के लिए, तो समाजवादी पार्टी ने अपनी पूरी निष्ठा से, पूरी जिम्मेदारी पूर्वक जो एक समझौता था, जो एक दूसरे का सहयोग था, उस सहयोग के लिए समाजवादी पार्टी ने पूरी तन्मयता के साथ बहन जी का साथ दिया है कि जो जो उनका कैंडिडेट है भीमराव अंबेडकर, तो भीमराव अंबेडकर जी वैसे भी भारतीय जनता पार्टी दलितों की विरोधी रही है, वो भीमराव अंबेडकर का पहले भी विरोध करते रहे, दूसरा भीमराव अंबेडकर आया, ये नहीं चाहते कि वो जो है पहुंचे वहां तक, आगे तक पहुंचे।
हाँ हाँ हम्म हम्म हाँ हाँ। हम्म। भाई संख्या बल उनके पास, क्यों ना कोशिश करें, ये तो सवाल है, बिल्कुल जायज है, संख्या बल है।
और एक आदमी को, एक व्यक्ति को केवल एक व्यक्ति को दलित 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 चेहरा बना करके अगर राष्ट्रपति के रूप में सामने ले आते हैं तो एक व्यक्ति को लाने से हमें लगता है कि कहीं पे पूरे दलित समाज का कल्याण होने वाला है।
जी सुरेश जी। हम्म। हाँ हाँ हाँ
तो इनके पास वोटर भी नहीं थे, इनके पास संख्या बल नहीं था और खरीद फरोख्त में माहिर है।
नहीं, मायावती जी भी सर, मायावती जी भी अकेले थी जिन्होंने पूरा तहलका मचा दिया।
हाँ।
मायावती जी भी अकेले ही थी, दलित कन्या थी और अकेले ही उन्होंने तहलका मचा दिया। तो रामनाथ कोविंद को अगर अकेले लाया गया, देखिए एक ही आदमी काफी है सर परिवर्तन लाने के लिए, गांधी भी एक थे, सब एक ही है, तो आप उसको भी कमतर करके मत आंकिए।
बिल्कुल बिल्कुल आप, हाँ हाँ,
चलिए वो तो फिलहाल कुछ देर में पता चल जाएगा।
अच्छा, मतलब इसका मतलब ये है कि ये इन्होंने एक कैंडिडेट को हरा करके दलितों को समाप्त करने की कोशिश की है राजनीति से।
नहीं, हाँ नहीं, जैन साहब कुछ देर में पता चल जाएगा।
एक को अगर उन्होंने हटा दिया है तो ये जो है राजनीति से हटाने की कोशिश कर रहे हैं।
दावा यह भी हो रहा है कि बीएसपी जीत रही, दावा यह भी हो रहा है कि बीजेपी जीत रही, लेकिन कुछ देर में परिणाम आ जाएगा, उसके बाद पता चलेगा।
एक लोगों को हटाने से राजनीति में दलित खत्म हो जाएगा क्या?
जी सुरेंद्र जी, आपके 7 वोट थे, गोरखपुर उपचुनाव में आपने समर्थन नहीं किया था, लेकिन इस बार समर्थन करने का आपने ऐलान किया।
AK Singh साहब, अगर एक के नेतृत्व से तहलका बचता है तो एक को इन्होंने हटा करके क्या राजनीति दलितों की खत्म कर दी है?
क्या लगता है कि आपका वोट सही जगह गया है, वाकई में जीत मिल जाएगी?
देखिए संजय भाई, निश्चित तौर पर हमने सैद्धांतिक रूप से और हमने साथ के साथ हमारे वोट जो हैं, ये आवाज आपकी इको हो रही है भाई, मेरे अपने कान में आवाज आ रही है,
हाँ हाँ,
आवाज गूंज रही है।
मैंने आपसे कहा भी था लेकिन आप लोग फिर उसको ठीक नहीं किए।
जरा ठीक करिए भैया। जी बोलिए।
तो ये जो आपकी सीधी सीधी सी बात है, हम लोगों ने 7 वोट हमारे पास थे, सातों के 7 वोट बहुजन समाज पार्टी को दिए हैं और सातों के 7 वोटों की हम पूरी जिम्मेवारी लेकर के कह सकते हैं कि हमारे सातों वोट बहुजन समाज पार्टी को गए हैं।
हम्म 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 हम्म
एक बात। दूसरी बात, अभी अमित पुरी जी ने तमाम परिभाषाएं गढ़ दी, बदल दी, विद्वान प्रवक्ता हैं, कुछ भी कर सकते हैं। आप ये बताइए कि जिस विपक्ष के पास 36 वोट एक्स्ट्रा है दावा उसका बनता है, या जिस सत्ता पक्ष के पास 28 वोट एक्स्ट्रा है दावा उसका बनता है।
हम्म
ये अगर आप तय कर लीजिए तो अपने आप आपको समझ में आ जाएगा।
हम्म हम्म
जब संयुक्त प्रत्याशी भले ही आपको राज्यसभा भेजने के लिए आपकी मुखालफत में हमने किया तो हमने बिल्कुल पूरी, और आपने क्या क्या किया, आपने कोर्ट ने आदेश दे दिया मुख्तार अंसारी को, निर्वाचित विधायक है, कि आप वोट डाल सकते हैं।
हम्म हाँ। हम्म
सरकार आज तक मेरे पूरे याददाश्त में, मैं 83-84 से देख रहा हूं चीजों को, आज तक सरकार अगर लोअर कोर्ट ने आदेश दे दिया तो अपर कोर्ट कभी उस आदेश के खिलाफ नहीं गई वोट डालने के अधिकार के।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन यह सरकार इकलौती सरकार ऐसी है जिसने अपने आप को आदेश को न मान करके हाई कोर्ट गई, उनके खिलाफ गई और हाई कोर्ट ने उस पर रोक लगाई या उन्होंने कहा कि नहीं साहब ये सरकार की तरफ से हमारे पास। दूसरी चीज हरिओम जी का विधायक का जो जेल में बंद थे, उनको कहा जा रहा है न्यायालय ने रोक दिया।
हम्म
न्यायालय ने नहीं रोका है उनको भी, उनको जो रोका है उनको भी सरकार, न्यायालय ने, एडीजे ने यह कहा कि यह सरकार का प्रोवोकेटिव है, कि सरकार का प्रोवोकेटिव है कि भाई आप उसको वोट डलवा।
हम्म हम्म
सरकार ने अपनी रिपोर्ट नहीं दी न्यायालय को, जिसकी वजह से वो वोट डालने नहीं आ पाए।
हम्म
दूसरी तरफ बिहार में दो विधायक, एक झरिया का है और एक ईसागढ़िया, पता नहीं कहां का, आप कहेंगे तो नाम बता दूंगा मैं, दोनों विधायक हत्या के आरोप में बंद हैं, भाजपा के हैं।
हम्म हाँ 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 हाँ।
दोनों विधायकों ने वहां जाकर के वोट दिया।
हम्म
तो ये भाजपा का जो दोहरा चरित्र है,
हम्म पुरी जी, पुरी जी इसका जवाब, पुरी जी सुरेंद्र राजपूत जी के बात का जवाब कोर्ट ने नहीं रोका है, आपने रोका है, आपने षड्यंत्र किया है।
इस चरित्र को समझने का प्रयास करना होगा। अमित भाई अपनी बड़ी मीठी मीठी बातें कह देते हैं, लेकिन लोकतंत्र का जो अपहरण करने का काम किया है आपने, जिस तरीके से गोरखपुर की जनता ने आपको सबक सिखाया, जिस तरीके से इलाहाबाद की जनता ने सबक सिखाया, आगे आने वाले दिनों में वो जनता भी सबक सिखाएगी।
हाँ हाँ हम्म पुरी जी जवाब, इस आरोप का जवाब पुरी जी आपसे।
दो बातें सुरेंद्र कह रहे थे और मेरे साथ के सपा के प्रवक्ता कह रहे थे कि विपक्ष ने तय कर लिया।
हाँ हाँ हाँ।
अरे विपक्ष कौन था उस समय 2017 में?
क्यों?
एक मिनट, यूपी को यह सात पसंद है वाले लोग विपक्ष में थे, तो 17 तो कहीं थे नहीं, 10 लोग सपा के और 7 लोग इनके, 17 कुल थे।
अरे यार,
तो 17 के मुकाबले 28 बड़ा है कि 17 बड़ा है?
नहीं, एक सवाल यह भी है, एक सवाल यह भी कि उपचुनाव में यह सात पसंद पब्लिक ने किया है।
ये बसपा के साथ जो अननेचुरल अलायंस करने की मैरिज ऑफ कन्वीनियंस की गई, इसके लिए ना प्री पोल मैंडेट था ना पोस्ट पोल मैंडेट था।
हाँ हाँ जी हाँ हाँ
जी संजय जी, सवाल अगला सवाल। हाँ, क्या सवाल है आपका?
सवाल यही नहीं, आपने कहा ना कि यूपी को ये सात पसंद नहीं था 17 में, लेकिन साहब उपचुनाव हुआ तो ये सात पसंद आ गया, मायावती और अखिलेश का साथ लोगों को पसंद आया, और आपके डिप्टी सीएम सीएम दोनों के गढ़ में आप हार गए थे।
जी अरे भाई, जिनके लिए यह कह रहा हूं वो तो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाने थे, चुनाव लड़े, जमानत जब्त कराई, शहनाई किसी के घर में बज रही है, मिठाई कांग्रेस खाने के लिए तैयार बैठी है।
हाँ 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 आ रहे हैं राजपूत जी, आ रहे हैं आपके पास। हाँ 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 सुरेंद्र जी,
न्यायालय के आदेश को भी अगर आप कंटेम्पचुअस होकर के परिभाषित करेंगे तो इसका संज्ञान तो न्यायालय लेगा।
हाँ
ये हार का परिलक्षण दिखाई दे रहा है मुझे।
सुरेंद्र जी अपनी बात पूरी कर लीजिए। जी जी
जब आरोप लगने लगे तो समझ लीजिए निश्चित रूप से परिणाम क्या आ रहा है, यह कांग्रेस को मालूम हो चुका।
चलिए जवाब ले लेते हैं सुरेंद्र जी।
अमित भाई की दो बातें हैं। अमित भाई जी, अमित भाई ने बड़े नीति नियम सिद्धांत की बातें करी और कहा कि नेचुरल अलायंस नहीं था, ये नहीं था। जिन लोगों को इन्होंने आईएसआई एजेंट कहा, रॉ से कहा कि साहब इनकी जांच करें, एनआईए से कहा जांच करें, वो नरेश अग्रवाल और उसके बेटे का वोट लेने का कौन सा बड़ा एक इन्होंने क्या नाम धर्मात्मा का काम किया, आपके सामने है।
हम्म हम्म
अनिल सिंह जो बसपा का विधायक है, जो बसपा के चुनाव पे इनको गाली देकर के जीता है, उसका वोट लेकर के इन्होंने कौन सा धर्म का काम किया है और कौन सा राजनीतिक सुचिता का काम किया है, ये लोग बताएं।
हम्म हम्म हम्म
यहां पर देखिए अमित भाई, बड़ी सिंपल सी जान लीजिए कि आपकी पार्टी इस वक्त ऐसे लोगों के चंगुल में फंसी हुई है जिसे लोकतंत्र की हत्या करने के लिए भेजा गया है।
हम्म दिनेश शर्मा।
और मैं आपको बता दूं, आप जैसे लोग, सर मेरे, मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा हूं, मैं आपके बीच में नहीं, आपकी बारी आए आप अपने आप बोलिएगा, क्योंकि आपके खिलाफ कड़े शब्द उचित नहीं है।
ये कौन कह रहा है जो इमरजेंसी लाए थे, जो इमरजेंसी लाए थे इलाहाबाद हाईकोर्ट के जगमोहन लाल सिन्हा के फैसले के खिलाफ, वो लोकतंत्र की दुहाई दे रहे हैं।
हम्म
मैं आपसे फिर से बताऊं कि आप जैसे लोगों को सामने करके ये लोग लोकतंत्र की हत्या कर रहे हैं।
हम्म
नरेश अग्रवाल को, जिसको एक दिन पहले तक, 4 दिन पहले तक ये लोग CIA ISI का एजेंट बता रहे थे, देशद्रोही संस्था का एजेंट बता रहे थे, उसको अपनी पार्टी में लेकर के, उसके लड़के का वोट लेकर के इन्होंने कौन सा राष्ट्रभक्ति का काम किया और कौन सी राजनीतिक सूचिता का काम किया, ये लोग बतावें जरा।
हम्म हम्म हम्म
और जिस नियम के तहत यहां पर विधायक को रोका गया, उस नियम के तहत आप बिहार में वोट डलवा रहे हैं। आपके सामने, मैं नहीं कह रहा, आप अपने यहां से चेक कर लीजिए।
हम्म
तो ये सारी चीजें भारतीय जनता पार्टी कुछ नहीं कर रही, सिर्फ लोकतंत्र की जड़ों में मट्ठा डाल रही है।
देख, हाँ हाँ
एक बड़ा पुराना शेर था कि जलते घर को देखने वालों, फूस का छप्पर आपका है, आपके पीछे तेज हवा है और मुकद्दर आपका है।
हाँ
उसके कत्ल पे मैं भी चुप था, अब मेरा नंबर आया, और मेरे कत्ल पे तुम भी चुप हो, अगला नंबर आपका है।
हाँ
सत्ता आएगी जाएगी, कल की डेट में किसी और की सत्ता आएगी और आपके साथ अब जो यही व्यवहार करेगी, तब आपको यही दर्द होगा जो आज हमें हो रहा है।
हाँ। दिनेश शर्मा जी, मुकद्दर आखिर किसका चमकेगा? क्या वाकई में खरीद फरोख्त की जो खबरें थीं वो लगता है कि इसमें बिल्कुल अपनाई गई है?
देखिए संजय, राजनीति साम दाम दंड भेद का एक वृहद रूप है और इसमें जो भी लीडर है, जो भी नेतृत्व है, वो अपने शक्ति के अनुसार, अपनी रणनीतियों के अनुसार चलता है।
हम्म हाँ हाँ हम्म
आज के इस चुनाव में जो नवा कैंडिडेट बीजेपी का है, यदि वो जीतता है तो और यदि वो हारता है तो, ये दोनों ही राजनीति के उस खेल का पर्दाफाश करेंगे जिसको कि कांग्रेस ने भी जन्म दिया, जिसको कि समाजवादी और बसपा ने भी जन्म दिया और जिसको कि भारतीय जनता पार्टी ने भी जन्म दिया, जिसे हम गुजरात से लेके और लखनऊ तक देख रहे हैं।
हम्म हाँ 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 हम्म हम्म हम्म
नहीं
मैं एक बात कहूंगा कि आज जो भी परिणाम आ रहा है,
एक एक जी। हम्म हम्म बोलिए।
आज जो भी परिणाम आ रहा है उस पर हमारी भूमिका तब शुरू होगी जब ये परिणाम सामने आ जाएंगे।
चलिए चलिए, उसके बाद हम भी सोच रहे हैं कि परिणाम आ जाए, उसके बाद ये मुकाबला, ये डिबेट और बेहतर हो जाएगी।
यह भी तो हो सकता है कि कोई खरीद फरोख्त न हुई हो। जी।
ak mishra जी आपके पास आना चाहेंगे। राजा भैया का पैंतरा समझ में नहीं आया। पहले अखिलेश से मिलते हैं, वोट कास्ट करते हैं, सीएम से जाकर मिलाते हैं और कहते हैं मायावती के साथ नहीं हूं लेकिन अखिलेश के साथ हूं।
संजय, ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अगर मैं आपको बोलूं तो सबसे ज्यादा एनालिसिस इसी चीज को करनी चाहिए कि एक इंडिविजुअल कैंडिडेट या व्यक्ति का बिहेवियर क्या होता है और पल पल कैसे बदलता है।
हाँ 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 हाँ
देखिए, राजा भैया का 2 दिन पहले ट्वीट आया कि मैं बसपा के साथ नहीं हूं, सपा के साथ हूं। ये चीज वो ये भी बोल सकते थे उस ट्वीट में कि मैं बीजेपी और बसपा के साथ नहीं हूं।
हाँ।
उन्होंने बीजेपी का ऐड नहीं किया, समझने की कोशिश करिए।
हाँ।
फिर उसके बाद खबर आती है दोपहर को जो है फर्स्ट हाफ तक की बीजेपी के लीडर एक टॉप लीडर है, उनसे ये मिले। फिर उसके 2 घंटे बाद राजा भैया का ट्वीट आता है जिसमें उन्होंने अखिलेश यादव की तरफ अपनी प्रतिबद्धता जताई।
हम्म हम्म हम्म
अखिलेश यादव जी ने रीट्वीट करके उन्हें धन्यवाद बोला।
हम्म
फिर अभी एक चैनल पे मैं देख रहा था कि खबर आई कि राजा भैया ने फिर अपना स्टैंड बदल दिया है।
हम्म
ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए, इसको समझने की कोशिश करिए। दो चीजें हैं, या तो राजा भैया ये चाहते हैं कि आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है और नेशनल लेवल पे हम टीवी मीडिया हर जगह पे हाईलाइट होते रहें, इसलिए वो बार बार जो है अपनी रणनीति को बदल रहे हैं, अपने एक्शन को बदल रहे हैं।
हाँ। हाँ।
या तो ये एक सोची समझी चाल हो सकती है कि लास्ट तक सारी पार्टियों को इंगेज करके रखे रहो, सारी पार्टियों को आप गफलत में करके रखे रहो, सारी पार्टियों से आप जो है बार्गेन करते रहो और अल्टीमेटली आपको जो सबसे ज्यादा बेनिफिट मिलेगा, यानी बार्गेन का जो मौके पे चौका नहीं सर, छक्का भी नहीं, मौके पे अट्ठा मारने वाली बात है।
यानी मौके पे चौका, मौके पे चौका। हाँ
तो ये दो फैक्टर है जो राजा भैया का बार बार स्टैंड बदल रहा है कि एक तो अपने आप को हाईलाइट करते रहो दिन भर, उसके बाद क्या है कि जो बेस्ट अपॉर्चुनिटी
हाँ। जैन साहब आप मुस्कुरा रहे हैं, आपके पास आते हैं। ये बताइए राजा भैया आपके हैं कि नहीं हैं? ट्वीट के जरिए तो बोल देते हैं लेकिन सीएम से भी मिलाते हैं और आज ही के दिन ये सब करना था।
नहीं, योगी जी से अभी मिले, सीएम से मिलने के बाद खबर आ रही थी कि योगी जी से भी मुलाकात की।
वही कह रहा हूं, सीएम साहब ही योगी जी हैं, उन्हीं से मिलके आए हैं, अखिलेश यादव से भी मिले थे।
नहीं, अखिलेश यादव के ट्वीट के बाद
हाँ, तो क्या आपके हैं? गोलमोल जवाब नहीं, सीधा जवाब। ये ट्वीट, मिलना, अखिलेश की तारीफ करना, मायावती के साथ ना होना, फिर सीएम से मिल लेना।
नहीं नहीं, बिल्कुल है, बिल्कुल है। आप देखिए जी, नहीं नहीं, आप
हाँ
सर, एक दिन में कितनी बार निष्ठा बदल सकती है, ये इसका बेस्ट एग्जाम्पल है।
देखिए, माननीय शिवपाल जी भी योगी जी से मिले।
हाँ हाँ हाँ
अरे योगी जी से तो माननीय शिवपाल जी भी मिले और अपर्णा यादव जी भी मिली और
हाँ हाँ हाँ
आज के दिन सर, वोटिंग के दिन मिलने का क्या मतलब है?
तमाम सारी टीवी चैनलों पे खबरें आई कि नहीं वो तो ज्वाइन करने जा रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ
अरे अरे AK Singh साहब सुन लीजिए,
हाँ हाँ
हाँ बोलिए।
आप विद्वान, बहुत विद्वान पत्रकार है और बहुत अच्छी एनालिसिस करते हैं, अच्छी बात है,
नहीं सर, मैं पत्रकार। अच्छा बताइए,
हाँ।
लेकिन पार्टी
धन्यवाद सर।
हम पार्टी से जुड़े हुए हैं, जहां तक जो हमारे तक जानकारी है वो मैं शेयर कर सकता हूँ, बाकी आप तक तो और ज्यादा अपडेट रहता है हमें लगता है।
हाँ हाँ बोलिए। हाँ।
तो देखिए, तमाम सारी खबरें आई कि भाई शिवपाल जी भी जा रहे हैं भाजपा ज्वाइन करने, अपर्णा जी क्यों मिली, और दोनों उत्तराखंड से हैं, दोनों बिष्ट हैं, तो वो भी जा रही है, तमाम सारी बातें हुई।
हम्म हम्म
और एक साल पूरा हो गया सरकार बनने के बाद में, और तमाम सारे ऑफर भी आए होंगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी खरीद फरोख्त में जिस तरीके से बाहर है तो बहुत सारी बातें आई होगी, लेकिन कहीं पे कोई खबर इस तरीके की नहीं आई।
हम्म हम्म हम्म
वैसे ही ये जब राजा भैया ने स्वतः कह दिया कि एक औपचारिक मुलाकात थी, हमें लगता है इसके बाद भी ये कोई कयास लगाना कि राजा भैया का भी वोट क्रॉस वोट गया है, तो हमें लगता है ये बिल्कुल कयास लगाना ये गलत होगा कि उन्होंने भी कहीं क्रॉस वोटिंग की है।
हाँ। अच्छा, ये सुनिश्चित हैं आप, ये सुनिश्चित है कि राजा भैया का वोट आपको मिला है?
राजा भैया समाजवादी पार्टी के साथ में, समाजवादी पार्टी ने जब जब सरकार बनी समाजवादी पार्टी की, राजा भैया को पूरा सम्मान दिया, पूरा उनको हमेशा हर बार मंत्रिमंडल में रखा गया।
हाँ हाँ।
तो कहीं पे भी राजा भैया का कोई कद समाजवादी पार्टी ने कभी कम नहीं किया, हमेशा कद को बढ़ाया और सम्मान दिया। तो ऐसे में राजा भैया कहीं जाने वाले नहीं है।
पुरी जी, पुरी जी,
और जो उनकी मुलाकात है, उन्होंने स्वतः कहा कि यह औपचारिक मुलाकात है, उसके बाद कोई कयास लगाना हमें लगता है कि गलत
जी
राजा भैया की सीएम से मुलाकात आप तो डिस्क्लोज कर ही दीजिए, आपको तो सब कुछ पता होगा।
होगा।
ये वोट वाली मुलाकात थी या औपचारिक थी वाकई में?
देखिए, राजनीति के परसेप्शंस अलग अलग हैं और मैं परसेप्शंस को कॉन्ट्राडिक्ट करने और वैलिडेट करने के लिए नहीं बैठा।
जी।
तो हर आदमी का अपना अपना परसेप्शन है। जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी।
हम्म
तो ये आप जाने और परसेप्शन वाले लोग जाने।
हम्म
एक जनप्रतिनिधि का उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री से मिलना औपचारिकता अनौपचारिकता, इस पे बेहतर कमेंट तो राजा भैया ही स्वयं दे सकते।
अच्छा, सुरेंद्र जी, आप भी आश्वस्त हैं आप? राजा भैया का कुछ अता पता नहीं कि आखिर किसका वोट गया, किसको गया। 3 बीएसपी के विधायकों का कहा जा रहा है कि क्रॉस वोटिंग हुई है, समाजवादी पार्टी के विधायक क्रॉस वोटिंग किए हैं, ये खबरें हालांकि हैं, लेकिन आपका वोट तो बीएसपी को गया, ये सबको पता है। क्या लग रहा है कि अब भी भीमराव अंबेडकर निकल जाएंगे, जीत जाएंगे?
देखिए, आपके पास कहां से खबरें हैं मुझे नहीं पता। मैं तो जानता हूं कि बसपा का एक वोट क्रॉस हुआ है और मेरी एक जानकारी में है सूत्रों के द्वारा कि एक भाजपा का वोट क्रॉस हुआ है।
अच्छा।
तो ये अपनी जगह पर है। अभी आप देखिए क्या होता है क्या नहीं। हाँ बिल्कुल, एक नितिन अग्रवाल का पहले से तय था, लेकिन राजनीति में शुचिता की बात करने वाले लोग ये बता दें कि आईएसआई के एजेंटों के और उनके लड़कों के एजेंटों के वोट ये कब से लेने लग गए हैं राष्ट्रवादी पार्टियां, इन्हें भी देखना होगा और अपने कार्यकर्ताओं को भी जवाब देना होगा।
हम्म हम्म हम्म
कल तक एनआईए की रिपोर्ट और एनआईए से जांच कराने की मांग करने वाले लोग आज की डेट में उन्हीं आईएसआई के एजेंटों का जो इन्होंने स्वयं कहा था उनके वोट ले रहे हैं।
हम्म
खैर, ये लोग ये जाने राजनीति की शुचिता को कितना गिराएंगे ये जाने, लेकिन मैंने कहीं पर भी ये नहीं सुना कि 3 बसपा ने किया, 3 सपा ने किया या 4 कांग्रेस।
हम्म
सुबह से मैं तमाम चैनलों पे देख रहा था ये करेंगे वो करेंगे। हमने अपने सातों वोट जो है कांग्रेस को दिए।
हम्म
रघुराज प्रताप जी ने आज तक जितना कहा राजा भैया ने वो उन्होंने किया, उन्होंने दोनों विधायकों के वोट समाजवादी पार्टी को दिए हैं, ऐसा हमारा पूरा विश्वास है और उनके बयान से भी ये स्पष्ट है।
हम्म हम्म
जिस तरीके से AK Mishra जी कह रहे हैं पल पल में बयान, मुझे नहीं मालूम ये रघुराज प्रताप जी को और उत्तर प्रदेश की राजनीति को कब से जानते हैं, क्योंकि मैं तो एक दिन एक इन्वेस्टर समिट में देख रहा था कि पॉलिटिकल एनालिस्ट की जगह कुछ और भी लिखा हुआ था।
हम्म हम्म हम्म
खैर वो अपना अपना वो है, जगह जगह पर कभी कभी भूमिकाएं बदल जाती हैं।
नहीं, डिटेल बताऊंगा सर, डिटेल बताऊंगा।
तो ये मैं जो आपसे कहना चाह रहा हूं कि उत्तर
हम्म चलिए चर्चा करेंगे।
प्रदेश की राजनीति में मैंने रघुराज प्रताप जी को कभी अपना स्टैंड बदलते नहीं देखा, तो मेरे को तो पूरा विश्वास है कि उन्होंने समाजवादी पार्टी के प्रत्याशियों को वोट दिया है।
हम्म हम्म दिनेश शर्मा जी, एक पत्रकार की हैसियत से आप तो बहुत सालों से यूपी को जान रहे हैं, अगर आज इन दोनों कैंडिडेट्स में से 37 का आंकड़ा कोई नहीं छू पाता है तो स्थिति क्या होगी?
<laughs> मैंने अभी कहा कि अभी जब चुनाव परिणाम आ जाएंगे तो उसके बाद क्या स्थिति होगी ये देखना होगा ना।
हाँ हाँ,
अभी चुनाव परिणाम ही सामने नहीं है तो उस पर क्या विश्लेषण किया जाए।
लेकिन जो संख्या है वो संख्या आप भी गिन रहे हैं, हम भी गिन रहे हैं।
हाँ, ये एक मैं आज बात कहूंगा कि आज दिन भर
37 का जादुई आंकड़ा इन दोनों प्रत्याशियों के लिए, बीजेपी ने सब कुछ अपना झोंक दिया है, बीएसपी पहले से तैयार थी, सपा कांग्रेस भी इनको समर्थन की।
जी,
अगर मान लीजिए 37 नहीं पहुंचे ये, और मुझे लग रहा है कि ये हालात पैदा हो सकते हैं, तो उसके बाद क्या हो सकता है?
तो सीधी सीधी बात है, अगर ये ऐसा नहीं होता तो फिर बहुजन समाज पार्टी अपनी जो सीट थी वो खो चुकी है, फिर तो सीधी बात है।
मतलब आश्वस्त है कि भी नहीं?
क्योंकि जहां तक कि क्रॉस वोटिंग का सवाल है,
हाँ हाँ, मतलब आपको लग रहा है कि 34, 35, 33 के आंकड़े तक भाजपा पहुंच जाएगी?
जहां तक क्रॉस, देखिए जिस प्रकार का आज दिन